अगर कचोरी खानी है तो ये वीडियो आप फुल वोच कीजेगा बिना कचोरी का मसाला भरे हम ये कचोरी वाली जो नास्ता बना रहे हैं वो सेम टू सेम आपको कचोरी वाला ही स्वात देगा और आपका समय भी पहुत जादा इसमें समय बच जाएगा फ्रेंड्स ऐसे ट्र सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा बिना सब्सक्राइब किये जाएगा नहीं मोटिवेशन मिलता है आपके सब्सक्राइब कमेंड्स और ये लाइक से तो ऐसे ही नए नए वीडियो लेके आने का मन करता है फ्रेंड्स तो चलिए देखते हैं और वीडियो देखने के एक चमच सौंप, दो चमच में इसमें खड़ा धना डाल रही हूं, दो लवंगे और चार पांच काली मिर्ची है, ये सुके करी पत्ते हैं, और दो तीन मेंने हरी मिर्ची ली है, ये जीरा डाल दिया है और इसे दरदरा पीस लेना है, एकदम बारिक नहीं करना है, तो ये द कट करके मिक्सी के जार में डाल दिया, थोड़ा सा पानी डाल दिया है, और इसे भी हम पीस लेंगे, ज़्यादा पानी मैंने नहीं डाला है, क्योंकि मुझे कम पानी इसमें चाहिए, और ये पीस लिया है, अभी मैंने एक बड़ा भरतन लिया है, उसमें मैं एक कटोरी च उसमें नमक डाल रही हूं तो आबी मैं इसे मिक्स कर रहे हूं तो हमें इसमें पाणी चामल काता है थोड़ा पानी सोट आपये तो अभी मिक्सी के जार में थोड़ा सा और मसाला रे गया था अलू का तो मैंने उसमें और पानी डाल के और इसमें डाल दिया है और जितना पानी की जरुत रेगी उतना ही हमें डालना है ज्यादा गीला नहीं करना इसे तो मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही इसे गूं तो अभी इसे 10 मिनट ढखके रख देंगे ताकि जितना भी इसे सक्त होना है नरम होना है वो हो लेगा अभी मैंने हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के और इसे वापस ले लिया है 10 मिनट बाद और मैं इसे मसल रही हूं अच्छे से एकदम सौफ्ट कर लेना इसे मसल मसल के आया है और छोट-छोटी लोई बना के इसे हतेली से चप्टा करना है ज्यादा मोटा नहीं रखना है चप्टा करना है तो यह ऐसे में हतेली से चप्टे करकर के वीरेने रख रही हूं तो ऐसे ही सब लोई को मैं बना लेना है तो यह देखे मैंने सब लोई ऐसे ही बना ली यह फ्रेंट्स यह चप्टी करना है क्योंकि ज़्यादा जाड़ी रखेंगे तो इन्हें प्रेस करने के टाइम पे साइट से फटने लग जाती है तो यह सब मैंने बना ली है और अभी मैंने एक लिया है प्लास्टिक का सीट उस पे में थोड़ा सा तेल डाल रही हूं तो य काम हम यह प्लास्टिक के सीट से ही करेंगे इस पे मैंने वो एक पूरी का यह रख दिया है इस पे थोड़ा सा तेल लगा रही हूं एक दो बूंत और फिर से मैं एक प्लास्टिक की सीट इसके उपर रख दूँगी फिर से यह प्लास्टिक की सीट पे मैं तेल लगा रही ह तो अभी और एक और मैंने पीस रख दिया है इसका पूरी का और इस पे भी तेल लगा दिया है वापस मैंने प्लास्टिकी शीट रख दिये इसके उपर और अब मैंने एक प्लेन सर्पेस वाली प्लेट ले लिए आप कटोरी या लोटा जो भी आपको चाहिए वो आप इस प प्लेन रहना चाहिए और इससे मैं दीर दीर इससे प्रेस कर रही हूं तो देखें ये पूरी दोनों एक साथ बन रही है और हमें बेलने की भी ज़रुत नहीं पढ़ रही है जादा मेहनत भी नहीं लग रही है फटा-फट बन रही है आप दो की जगे तीन या चार पूरी भ बना लेनी है, बहुत कम समय में ये बन जाती है, तेल मैंने पहले से गरम रख दिया था कड़ाई में, तो ये मैं दो दो पुरी डाल रही हूँ और देखे कितनी अच्छे से फुली फुली बन रही है, इसका टेस्ट बहुत बहुत अच्छा आता है, जैसे हम कचोरी खाते है वेसा ही सेम इसका टेस्ट रहता है, तो इने अलटते पलटते सेक लेना है, तो ये हमारी पुरी कचोरी बन के रेडी है, बहुत बहुत जादा टेस्टी में चाय के साथ, दही के साथ, या फिर आप ऐसे ही कहीं सफर में भी जाना है, तो आप ये बना के रख सकते हैं, अच या फिर लेस्टन कोई चटनी या फिर चाय के साथ ये बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं तो मैंने इसे मुरभा लाल चटनी मीथी चटनी तीखी चटनी और दही के साथ सरू किया है तो फ्रेंट्स ये रेसेपी आप लोगों को कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए तो ऐसी नही नही रेसेपी के वीडियो में लेके आ सकूँ तो कल फिर आती है एक नही रेसेपी के साथ तब तक के लिए टेक केर